Redmi 4 Data Roaming Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, इस वीडियो पे आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Data Roaming Setting यहाँ पर सेट कर सकते हैं अपने डिवाइस पर। तो अगर आपको दोस्तों पता नहीं है कैसे सेट किया जाता है डेटा रोमिंग को, तो आज की इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिए और देखने के बाद दोस्तों अपना मोबाइल पे डेटा रोमिंग सेट कर लीजिए। तो कैसे पॉसिबल है, कैसे सेट करना है, आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको यही सेटिंग शो करके बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए शुरू कर दें। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, bell icon को क्लिक कीजिए। यदि आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो उसके लिए भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों हमें जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों डेटा रोमिंग सेट कहाँ से कर सकते हैं, उसके लिए SIM card and mobile network पर जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा डेटा रोमिंग। तो आप यहाँ से जो है दोस्तों डेटा रोमिंग सेट कर सकते हैं। डेटा रोमिंग को दोस्तों आप यहाँ पर ऑलवेज कर सकते हैं और टर्न ऑन कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप यहाँ पर जो है फॉर एक्सेप्टेशन ओनली करके टर्न ऑन कर सकते हैं और सेट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप ऑलवेज करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो डेटा रोमिंग है वो हमेशा ऑन ही रहेगा। अगर आप एक्सेप्टेशन करते हैं तो बस कोई स्पेसिफिक जगह पर ही ये चेंजेस अप्लाई होगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप जो है डेटा रोमिंग के लिए यहाँ पर डेटा लिमिट सेट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर आप रोमिंग पे चले जाते हैं तो उसमें आपका जो डेटा है वो थोड़ा सा ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। ठीक है, तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पर आप डेटा रोमिंग यूज़ करते हैं तो उसमें कई लोग डेटा लिमिट सेट करके यूज़ करते हैं। तो यहाँ से दोस्तों आप जो है डेटा रोमिंग को इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं और यह है दोस्तों आपका डेटा रोमिंग सेटिंग। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.